अभी हाली में CBSC ने लगबग क्लास 10 के सभी सब्जेक्स के सैंपल पेपर्स रिलीज किये हैं जो एक्जाम सुडेंट साल 2020 में देंगे ये सैंपल पेपर्स उनके लिए काफी ज़्यादा हेल्फुल हैं साथ ही सभी सब्जेक्स के लिए मार्किंग स्कीम भी CBSC ने लिज्रीज की है आज हम आपको CBSC क्लास 10 साइंपल पेपर 2020 के जर्ये पेपर का पैटन बताएंगे साथ ही marking scheme की मदद से आपको बताएंगे कि किसी भी answer को लिखने के लिए step wise marking कैसे होती है सबसे पहले आपको CBSC class 10 science sample paper का pattern बताते हैं इस question paper में आपसे 30 सवाजने की 30 questions पूछे जाएंगे जो 3 sections आने की A, B और C में divided है पूरा paper 80 marks का होगा जिसे आपको 3 गंटे में पूरा करना होगा section A में आते हैं question number 1 to 14 जो 1 mark each है इस section में आपको MCQ मतलब multiple choice questions, very short answer type questions और assertion reason type questions पूछे जाएंगे जिसके answers आपको one word या फिर एक sentence में देने होगे section B में आते हैं question number 15 to 24 जो 3 marks each है इस section में आपको short answer type questions पूछे जाएंगे जिनके जवाब आपको 50 to 60 words में लिखना होता है इसके बाद section C में question number 25 to 30 आते हैं जो 5 marks each हैं जिसके answers आपको 80 to 90 words में लिखने होते हैं overall paper में आपको कोई choice नहीं मिलेगी लेकिन कुछ questions में आपको choices दी जाएंगी जिसमें section A, B और C तीनों में आपको तीन questions में choices मिलेगी अभी आप screen पर sample paper का section A देख रहे हैं question number 1 to 14 आते हैं इस section में जो 1 mark each हैं यहां हम question number 3 का D part देखते हैं तो यहां एक graph दिया गया है और पूछा गया है which of the two cities A और B would be an ideal location for establishing a wind farm and Y यहां हम marking scheme देखें तो आपको ideal city का नाम सही बताने के लिए half mark और उसका reason बताने के लिए half mark मिलेगा इसी तरह section B को देखते हैं यहां हम question number 24 के first part को देखें तो एक figure दी गई है जहां prism में से white light pass हो रही है और prism में से pass होने पे एक stream पे x y spectrum produce करती है यहां आप से तीन पार्ट में सवाल पूछा गया है पहले पार्ट में पूछा गया है इस phenomenon का नाम x और y पे क्या colors होंगे यह दूसरे पार्ट में पूछा गया है और lastly पूछा गया है why do different colors of white light bend at different angles through a prism अगर हम marking scheme की मदद से देखें तो phenomena सही बताने के लिए आपको one mark मिलेगा x का color सही बताने पे 0.5 mark मिलेंगे y का color सही बताने पे आपको 0.5 mark मिलेंगे और इसी तरह third part कर सही answer लिखने पे आपको एक mark मिलेगा section c में question number 25 to 30 आते हैं जो 5 marks each है यहां question number 25 में पूछा गया है metal x is found in nature as its sulfide excess it is used in the galvanization of iron article identify the metal x how will you convert this sulfide over into the metal explain with equations marking scheme में देखें तो इसके answer जब आप कुछ इस तरह से लिखेंगे तो आपको पूरे 5 marks मिलेंगे metal x बताने के लिए आपको 1 mark roasting के process को explain करने के लिए 1 mark उसकी equation लिखने के लिए 1 mark reduction के process को explain करने के लिए 1 mark और equation लिखने के लिए आपको 1 mark मिलेगा hope कि आपको cbc class 10 science sample question paper 2020 के pattern को समझने में आसानी होई होगी इस वीडियो के description में आपको sample paper और marking scheme के PDF को download करने के लिए हम link भी दे रहे हैं आप वहाँ से sample paper और marking scheme download कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे like करें अपने दोस्तों के साथ share करें और देखते रहें